नमस्कार दोस्तों, trucksbuses.com पे आपका स्वागत है, एक ऐसी वेबसाइट जहां आपको मिलेंगे लेटेस्ट ट्रक्स, उनके कमपेरिशन्स और भी बहुत कुछ. आज हम आपको लेचलेंगे लसी वी ट्रक्स की दुनिया में, जहां Tata Motors ने LPT 407 का एक नया आवतार लाँच किया है. कुछ साल पहले तक, दोसे धाइटन पेलोड सेग्मेंट में, Tata की SFC 407 पिकप ही लगबग-लगबग मार्केट को केटर करती थी. 2016 में, आईशर की प्रो 1049 लाँच हुई और इस सेग्मेंट के डाइनमिक्स बदले. 2.7 टन रेटेट पेलोड के साथ, आईशर ने इस सेग्मेंट में अपनी एक अलग पहचान बनाई. और अपनी मजबूती इस सेग्मेंट में काइम रखने के लिए, हाल ही में, Tata Motors ने इंटर्ड्यूज किया है अब तक का सबसे छोटा LPT 407. कुछ नया है इस सेग्मेंट के लिए और इस सेग्मेंट के ग्रहकों के लिए. क्या कुछ खास है इस नए ट्रक में? आईए देखते हैं. साड़े 5 तन GVW के साथ यह आपको देता है लगबग 2 तन का ओफिशल पेलोड और लोड कैरी करने के लिए इसमें लगा है इस श्रीनी का सबसे लंबा 10.6 फीट लंबाई वाला कार्गो बॉड्यू. इंजिन और ड्राइल लाइन के अगर बात करें तो इसमें लगा है आपका चाहीता टाटा का रेलाइबल 4S PCR इंजिन जो आपको देता है 85 होस्पावर की बेजोड ताकत और 250 न्यूटन मीटर का फ्लैट टॉर्क. ये फ्लैट टॉर्क आपको 1400 से 2400 RPM के बीच में मिलेगा जिसका मतलब है सिटी मुवमेंट में आपको बार बार गेर चेंज करने की ज़रुरत नहीं पड़ेगी. ट्रांस्मिशन के तौर पे इसमें लगा है 5-Speed Manual Gearbox जो आपको देता है Best in the Segment 40% की Gradibility. फ्यूल टैंक की अगर बात करें इसमें लगा है 90 लिटर का इस सेग्मेंट का सबसे बड़ा फ्यूल टैंक. नौ से दस किलोमेटर प्रती लिटर की लगबग माइलेज के साथ ये आपको 800 से 900 किलोमेटर बिना रोके ले जा सकता है. मतलब ये है कि अब आप इस ट्रक को इंटरा सिटी ही नहीं, शौर्ट डिस्टेंस इंटर सिटी एप्लिकेशन में भी यूज कर सकते हैं. देकैब के साथ 275 mm का वील बेस रखा गया है, साथ पचास सोला के बड़े रेडियल टायर्स के साथ ये आपको देता है, 180 mm का ग्राउंड क्लेरेंस और 5.1 मीटर के बेस्ट इन क्लास टर्निंग सर्कल रेडियस के साथ आप सक्त से सक्त रास्ते बड़ी आसानी से इस बात यह है कि इसमें आपको मिलता है लोवेस्ट इन क्लास सेंटर ओफ ग्राविटी जिसके कारण लोड़ेड कंडिशन्स में गाड़ी को बैलन्स बनाने में काफी मतद बिलती है यहां हम आपको बताना चाहेंगे कि सबसे लंबे लोड़ बॉड़ी के साथ साथ यह आपको देता है सबसे वाइड कारगो बॉड़ी जी हां 7.4 फीट वाइड कारगो बॉक्स के साथ यह आपको मेक्सिमम लोड़िंग एरिया देता है हमारे हिसाब से ये ट्रक आइडियल रहेगा FMCG, Fruits and Vegetable, Parcel and Courier, Poultry इत्यादी सेगमेंट्स के लिए केबिन कमफर्ट और सेफ्टी के अगर बात करें तो इसमें बेसिक फीचर्ज के साथ Tata का All-Steel LPT केबिन दिया गया है Full Forward Controls के कारण Turnings पे या Corners पे आपको बहतरीन Front Visibility बिलती है Driver Comfort की बात करें तो इसमें Power Steering as a Standard फीचर दिया गया है जो कि इस श्रेणी के और ट्रक्स में आपको नहीं मिलता ये लंबी ड्राइविंग के दौरान Driver की Fatigue और ठकान दोनों को कम करता है साथी साथ Driver के लिए 4-way Adjustable Driver Seat दी गई है Adjustable Headrest के साथ एक बहुत ही Basic सा Utility Dashboard दिया गया है जो कि आपको और भी Tata के LPT ट्रक्स में दिखेगा लंबी दूरी पे Mobile Charge करने के लिए Mobile Charging Point Music System का Provision Blower as a Standard और एक Lockable Glove Box Safety के अगर बात करें तो ELR Seat Belts दिये गए है Brakes के तौर पे Vacuum Assisted Hydraulic Brakes दिये गए है और एक अलग सा फीचर हमें यहां दिखाई दिया जो कि आम तौर पे आपको ट्रक्स में नहीं मिलता अगर आपने Seat Belts नहीं लगाया है तो यहां पो आपको एक Warning Light जलती हुई नजर आएगी आईए बात करते हैं इसके Maintenance की Tata Motors का प्रोड़क्ट होने के कारण इसके Spare Parts और Mechanics आपको लगबग हर जगे बड़ी आसानी से मिल जाते हैं वारंटी के तौर पे कंपनी ने इस पे तीन साल या तीन लाग किलोमेटर की स्टेंडर ड्राइव लाइन वारंटी दी है इसके साथ-साथ इसमें 20,000 किलोमेटर का सर्विस इंटरविल भी रखा गया है यही नहीं इसके साथ-साथ आपको मिलेगा 10 लाग रुपए तक का Unnamed Driver Insurance बिल्कुल मुफ्त जून की लेटेस्ट प्राइस लिस्ट के अनुसार कमपनी ने इसकी एक शूरूम कीमत 9,61,000 उपए रखी है हाई साथ डेक उप्शन के लिए अगर आपको हमारे वीडियो पसंद आये हो तो इसे लाइक और शेर जरूर करें आप अपने सुझाओ नीचे दिये गए कमेंट सेक्शन में जरूर लिखें वी रेली हैद अगूद टाइम मेकिंग इस वीडियो होप यूद आगूद टाइम वाचिंग होप यूद आगूद आगए यूद आगको हमारे वीडियो